tgt biology के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq test 2 में आप लोगों का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वानस्पतिक सर्प है। वानस्पतिक सर्प किसे कहा जाता है? टीजीटी 2004 में पूछा गया और पीजीटी में भी 2004 में पूछा गया था ये प्रश्न। तो इसका आंसर होगा सी, टेरिडोफाइट्स वानस्पतिक सर्प कहे जाते हैं। यानी जो टेरिडोफाइट्स होते हैं ये बॉटनिकल स्नैक्स कहे जाते हैं, जबकि ब्रायोफाइट्स जो होते हैं उन्हें वानस्पतिक उभयचर कहा जाता है। यानी टेरिडोफाइट्स को वानस्पतिक सर्प कहते हैं और ब्रायोफाइट्स को वानस्पतिक उभयचर कहा जाता है। वास्तविक रूप से टेरिडोफाइट्स सर्वप्रथम स्थलीय पौधे होते हैं। यानी अगर वास्तविक रूप से देखा जाए तो सबसे पहले स्थलीय पौधे कौन हैं? टेरिडोफाइट्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेरिडोफाइटा का मुख्य पौधा है स्पोरोफाइट, एपीफाइट, सेप्रोफाइट, गैमेटोफाइट। टेरिडोफाइटा का मुख्य पौधा क्या है? टीजीटी 2004 में प्रश्न पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला स्पोरोफाइट। बता दें कि टेरिडोफाइट्स का मुख्य पौधा बीजाणुद्भिद या स्पोरोफाइट्स होता है। स्पोरोफाइट को हिंदी में बीजाणुद्भिद कहा जाता है। तो जो टेरिडोफाइट्स का मुख्य पौधा है ये बीजाणुद्भिद होता है या कह लीजिए कि स्पोरोफाइट होता है, जो जड़, तना, पत्तियों में बटा होता है। जड़, तना और पत्ती में बटा होता है। यह द्विगुणित होता है, टू एन डिप्लॉइड द्विगुणित होता है। और सेफ्रोफाइट ऐसे पौधे होते हैं जो मृत कार्बनिक पदार्थों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं, उन्हें सेप्रोफाइट कहा जाता है। और स्पोरोफाइट टेरिडोफाइटा हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, तरुण पत्तियां कुंडलित होती हैं, यानी जो पत्तियां नई नई सी निकलती हैं वे मुड़ी हुई होती हैं। इनमें से किस पौधे में? मार्सिलिया में, फर्न में, साइकस में, उपर्युक्त सभी में। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, उपर्युक्त सभी में। यानी मार्सिलिया में, फर्न में और साइकस में ये तरुण जो पत्तियां होती हैं नई से जो निकलती हैं वह कुंडलित होती हैं या घूमी हुई होती हैं, और उनमें जो कुंडलित होती हैं तो कुंडलीदार सिरा विन्यास भी पाया जाता है। कैसा सिरा विन्यास? कुंडलीदार सिरा विन्यास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबूदाना प्राप्त किया जाता है साइकस से, पाइनस से, फर्न से, मांस से। साबूदाना किससे प्राप्त किया जाता है? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था कि साबूदाना किससे प्राप्त होगा। आंसर होगा पहला, साबूदाना साइकस से प्राप्त किया जाता है। आपको बता दें कि साइकस रेवोल्यूटा से या इसके तने से साबूदाना या सैगो प्राप्त किया जाता है। जो साइकस रेवोल्यूटा होता है इसके तने से साबूदाना या सैगो प्राप्त किया जाता है, जो कि स्टार्च होता है। साबूदाना होता क्या है वास्तव में? तो ये स्टार्च होता है। परंतु अगर वास्तविक साबूदाने की बात की जाए, अगर वास्तविक व्यापारिक साबूदाने की बात की जाए तो एंजियोस्पर्म मेट्रोजाइलॉन से प्राप्त होता है। एंजियोस्पर्म मेट्रोजाइलॉन से वास्तविक व्यापारिक साबूदाना प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट, कोरेलॉइड जड़ें पाई जाती हैं चीड़ में, लाइकोपोडियम में, साइकस में, डायोपटेरिस में। कोरेलॉइड जड़ें किसमें पाई जाती हैं? तो टीजीटी 2005 में प्रश्न पूछा गया था ये, इसका आंसर होगा सी, साइकस में कोरेलॉइड जड़ें पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोफेसर डी डी पंत ने अनावृत बीजी को बांटा है। प्रोफेसर डी डी पंत ने अनावृत बीजी को किसमें बांटा है, कितने विभागों में बांटा है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, तीन विभाग में बांटा है। बता दें कि प्रोफेसर डी डी पंत ने अनावृत बीजी पौधों को तीन डिवीजन्स में बांटा है या तीन समूहों में बांटा है। इन्होंने इसमें कुल नौ वर्ग बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकस रेवोल्यूटा बहुधा उगाया जाता है। साइकस रेवोल्यूटा बहुधा उगाया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर सही होगा बी, सजावटी पौधे के रूप में। बताते चलें, साइकस साइकेडेसी कुल से संबंधित एक जाति है, इसकी सौ से अधिक जातियां विश्व के विभिन्न भागों में पाई जाती हैं। जो साइकस है इसकी सौ से अधिक जातियां विश्व के विभिन्न भागों में पाई जाती हैं, जिनमें से लगभग नौ जातियां भारत में पाई जाती हैं और साइकस रेवोल्यूटा भारत में पाई जाने वाली ही एक जाति है। कितनी जातियां भारत में पाई जाती हैं? लगभग में नौ जातियां पाई जाती हैं, जिसमें से साइकस रेवोल्यूटा भारत में पाई जाने वाली ही जाति है, जो मूल रूप से जापानी जाति है। अगर मूल रूप से देखा जाए तो जापानी जाति है, लेकिन अब भारत में पाई जाती है। भारत में इसे इसके सुंदर आकार के कारण सजावटी पौधे के रूप में उगाया जाता है, क्योंकि इसका आकार सुंदर होता है, इसलिए इसे लोग सजावटी पौधे के रूप में उगाते हैं साइकस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकस के सूक्ष्म बीजाणु पर्णों पर लघु बीजाणुधानियां उपस्थित होती हैं। टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, अपाक्ष तल पर। तो साइकस में नर तथा मादा पौधे अलग अलग होते हैं। जो साइकस होता है इसमें नर अलग होता है, मादा अलग होता है। नर पौधे में बहुत से सूक्ष्म बीजाणु पर्ण एक साथ मिलकर नर शंकु का निर्माण करते हैं। जो नर पौधा होता है उसमें बहुत से सूक्ष्म बीजाणु पर्ण जो होते हैं एक साथ मिल जाते हैं और मिलकर नर शंकु का निर्माण करते हैं। और सूक्ष्म बीजाणु पर्णों की निचली अर्थात अपाक्ष, निचली का मतलब है अपाक्ष तल पर बहुत सी बीजाणुधानियां विकसित होती हैं, इनमें सूक्ष्म बीजाणुओं का निर्माण होता है। अपाक्ष तल कहिए चाहे निचला तल कहिए, उसमें बहुत सी बीजाणुधानियां विकसित हो जाती हैं और उनमें सूक्ष्म बीजाणुओं का निर्माण होता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इन्वर्टेड ओमेगा के आकार के संवहन पूल रिंग पाए जाते हैं किसमें? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था कि इन्वर्टेड ओमेगा के आकार के संवहन पूल रिंग पाए जाते हैं। ऑप्शन सही होगा ए, साइकस के रेकिस में पाए जाते हैं। साइकस के रेकिस में बता दें कि साइकस के पौधे की पत्ती के रेकिस भाग में, साइकस जो होता है उस पौधे की जो पत्ती होती है, पत्ती के रेकिस भाग में संवहन मंडल इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं, इस प्रकार से लगे होते हैं कि ये एक इन्वर्टेड ओमेगा आकार में दिखाई देते हैं। ओमेगा जैसे बना होता है बिल्कुल उसी आकार में दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस की जड़ में जाइलम का आकार होता है। जो पाइनस की जड़ है इसमें जाइलम का आकार कैसे होता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा बी, वाई आकार का होता है। जो पाइनस की जड़ होती है इसमें जाइलम का आकार वाई आकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस में बीजांड का प्रकार है। पाइनस में बीजांड किस प्रकार का पाया जाता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, एनाट्रोपस, आर्थोट्रोपस, कंपेलोट्रोपस और सर्सिनोट्रोपस। तो बीजांड के प्रकार पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फुल से उसमें डिटेल से मैंने चित्र सही समझाया हुआ है। फिर भी यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है कि पाइनस में बीजांड का प्रकार क्या होता है, तो ऑप्शन होगा इसमें बी, आर्थोट्रोपस प्रकार का होता है। अर्थात अन्य जिम्नोस्पर्म की भांति पाइनस के बीजांड की ऋजुमुखी तथा अध्यावरणीय होता है। जो पाइनस का बीजांड होता है वो ऋजुमुखी होता है। ऋजुमुखी का मतलब होता है आर्थोट्रोपस होता है और अध्यावरणीय होता है। इनमें बीजांडकाय, अध्यावरण, बीजांड द्वार आदि संरचनाएं पाई जाती हैं। पिक्नोजाइलिक कास्ट पाई जाती है। पिक्नोजाइलिक कास्ट किसमें पाई जाती है? टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, पाइनस में पिक्नोजाइलिक कास्ट पाई जाती है। बता दें कि पाइनस के तने में एक ही एधा या वलय सक्रिय बना रहता है। एक ही एधा वलय ये होता है, कैम्बियम रिंग्स होती है, वो सक्रिय बनी रहती है, जिससे एक दारुक स्थिति कहते हैं, और इससे बना द्वितीयक जाइलम दृढ़ होता है, जिसे सघन दारुक काष्ठ भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस की काष्ठ है। पाइनस की काष्ठ क्या होगी? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, सघन दारुक पाइनस की काष्ठ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस है वृक्ष, झाड़ी, साख, इनमें से कोई नहीं। पाइनस क्या है बताना है। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा पहला, पाइनस एक वृक्ष है। बता दें कि पाइनस एक सदाबहार बहुवर्षीय मरुद्भिद वृक्ष है। सदाबहार बहुवर्षीय मरुद्भिद वृक्ष है। इसकी अधिकांश जातियां मध्यम या बड़े आकार के वृक्ष होते हैं। अधिकांश जो इसकी जातियां हैं वो मध्यम आकार की होती हैं या तो बड़े आकार के वृक्ष होते हैं, लेकिन कुछ जातियां झाड़ी भी होती हैं, यानी कुछ जातियां छोटी होती हैं और झाड़ी जैसी होती हैं। इसके वृक्ष उत्तरी पूर्वी तथा उत्तरी पश्चिमी हिमालय में पाए जाते हैं। कहाँ पर? उत्तरी पूर्वी और उत्तरी पश्चिमी हिमालय में पाइनस के वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारपीन का तेल प्राप्त होता है कोयला से, पेट्रोलियम से, सिडारवुड से, पाइनस से। तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, तारपीन का तेल पाइनस से प्राप्त होता है। बता दें कि तारपीन का तेल पाइनस से मिलता है और इन वृक्षों से रेजिन नामक एक पदार्थ प्राप्त होता है। जो पाइनस होते हैं इनसे रेजिन नामक एक पदार्थ प्राप्त होता है और इसके आसवन से टारपेंटाइन प्राप्त किया जाता है। इसका आसवन किया जाता है रेजिन का, और रेजिन के आसवन के बाद टारपेंटाइन या कह लीजिए कि तारपीन प्राप्त होता है। और तारपीन का उपयोग पेंट, पालिश इत्यादि में विलायक के रूप में किया जाता है। यानी पेंट में, पालिश में विलायक के रूप में, घोलक के रूप में किया जाता है। जैसे आपने देखा होगा जब घरों में पेंट लाते हैं तो उसमें क्या करते हैं कि पेंट में तारपीन का तेल मिला देते हैं और मिलाने के बाद घोलक बना करके तब पेंट किया जाता है। इस तरह से इसी से कपूर व अन्य बहुमूल्य औषधियां भी बनाई जाती हैं, यानी इससे कपूर बनता है और अन्य बहुमूल्य औषधियां भी बनाई जाती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस नीडल की आंतरिक संरचना का स्वभाव है। पाइनस नीडल की आंतरिक संरचना का स्वभाव क्या है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, मरुद्भिद प्रकार का होता है। बताते चलें कि पाइनस में पत्ती सुई के आकार के होने के कारण नीडल कहलाती है, क्योंकि जो पाइनस की पत्ती होती है वो सुई के आकार की होती है, इसीलिए इसे क्या कहते हैं, नीडल कहा जाता है। और इसकी आंतरिक संरचना में मरुद्भिद लक्षण पाए जाते हैं या मरुद्भिद होती है। जैसे मोटी और इकहरी एपिडर्मिस होती है जो कि क्यूटिकल की मोटी परत से ढकी रहती है, और इसमें स्टोमेटा गहरे धसे होते हैं या कह लीजिए गहराई में होते हैं स्टोमेटा या रंध्र, और ये लक्षण वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल हानि को रोकते हैं। क्योंकि गहराई में होंगे तो वाष्पोत्सर्जन के द्वारा जो जल की हानि होती है उसको रोकेंगे। ये मरुद्भिद का प्रमुख लक्षण होता है। वहां के जो पौधे होते हैं ये एडाप्टेशन है वहां का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंखीय पराग कण पाए जाते हैं।
साइकस में, पाइनस में, फाइकस में, हिबिस्कस में। पंखीय परागकण किसमें पाए जाते हैं? जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं उसमें पंख होते हैं, तो किसमें? तो इसका आंसर होगा बी, पाइनस में पंखीय परागकण पाए जाते हैं। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। आपको बता दें कि पाइनस के परागकणों में दो वायु थैलियां या पक्ष पाए जाते हैं। जो पाइनस के परागकण होते हैं उसमें दो वायु थैलियां या कह लीजिए कि पक्ष होते हैं, अतः इन्हें सपक्ष या पंखीय परागकण कहा जाता है, विंग्ड कहा जाता है, विंग्ड पॉलन ग्रेन्स या पंखीय परागकण। पाइनस के परागकण का बाह्य जो चोल होता है दो पार्श्वों में बटा होता है और ये संरचनाएं इन्हें वायु परागण करने में हेल्प करते हैं। पंख वाला होंगे तो वायु में उड़ करके एक पुष्प से दूसरे पुष्प तक पहुंच जाएंगे या एक पौधे से दूसरे पौधे में पहुंच जाएंगे, यानी विंड पॉलिनेशन आसानी से हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सपक्ष परागकण पाए जाते हैं किसमें? साइकस में, सिलेजिनेला में, पाइनस में, ड्रायोपेटेरिस। तो ये टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा सी, सपक्ष परागकण पाइनस में पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सपक्ष परागकण मिलते हैं टेरिस में, सिलेजिनेला में, पाइनस में, साइकस में। देखिए जो अभी मैंने पहले क्वेश्चन बताया है वो टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था और ये देखिए आ गया बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है, सपक्ष परागकण मिलते हैं किसमें, ये टीजीटी 2005 में पूछा गया है। तो सपक्ष परागकण मिलते हैं किसमें मिलेंगे? ऑप्शन होगा इसमें सी, पाइनस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शुष्क फल चिलगोजा किस प्रजाति का है? एक शुष्क फल चिलगोजा जो होता है किस प्रजाति का होता है? साइकस, पाइनस, आम, जिम्नोस्पर्म। तो इसका आंसर होगा बी, पाइनस शुष्क फल चिलगोजा प्रजाति का होता है। ये टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था। चिलगोजा फल एक बीज होता है जो कि पाइनस जेरार्डियाना नामक पौधे से प्राप्त होता है। जो चिलगोजा है कहाँ से प्राप्त होता है? पाइनस जिरार्डियाना नामक पौधे से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिलगोजा किस पौधे का फल है? इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, पाइनस जिरार्डियाना। पाइनस जिरार्डियाना पौधे का फल क्या है? चिलगोजा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस में परागण का प्रकार है, यानी पाइनस में किस प्रकार का परागण होता है? वायु परागण, जल परागण, जंतु परागण, कैरियोप्टेरिस परागण। तो इसमें से कौन सा परागण पाइनस में पाया जाता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका आंसर होगा ए, पाइनस में वायु परागण पाया जाता है और साइकस में ये तीन कोष की अवस्था में तथा पाइनस में चार कोष की अवस्था में होता है जो वायु परागण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवित लघुत्तम अनावृत बीजी पौधा है।
जीवित लघुत्तम अनावृत बीजी पौधा कौन सा होगा? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला जैमिया जीवित लघुत्तम अनावृत बीजी पौधा है। अनावृत बीजी पौधे जो होते हैं वो बहुवर्षीय होते हैं। अनावृत बीजी पौधे कैसे होते हैं? बहुवर्षीय होते हैं और इसमें अधिकांश वृक्ष होते हैं। अधिकांश रूप से जो होते हैं वो वृक्ष ही होते हैं, कुछ झाड़ियां होते हैं। अपवाद स्वरूप कुछ जिम्नोस्पर्म शाक भी होते हैं, जैसे जैमिया पिग्मिया एक शाकीय तथा सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म है। सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म कौन होगा? जैमिया। जीवित लघुत्तम कहा गया है, सबसे छोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जीवित जीवाश्म है? जीवित जीवाश्म का नाम बताना है, तो आंसर इसमें सही होगा जिंकगो बाइलोबा। जिंकगो बाइलोबा जीवित जीवाश्म है। तो जिसकी उत्पत्ति लाखों करोड़ों वर्षों पूर्व हुई थी। इसकी उत्पत्ति कब हुई? लाखों करोड़ों वर्षों पूर्व हुई थी और तब से आज तक उनमें कोई परिवर्तन, कोई विकास नहीं हुआ है। जिंकगो बाइलोबा ऐसा ही पौधा है जो ट्राइएकिस पीरियड से उत्पन्न हुआ था और आज भी जीवित है, अपरिवर्तित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकस के भ्रूण में बीजपत्रों की संख्या होती है। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, साइकस के भ्रूण में बीजपत्रों की संख्या कितनी होती है? आंसर सही होगा दो बीजपत्र होते हैं। यानी जो साइकस होता है इसके बीज में प्रारंभिक अवस्था में कई भ्रूण होते हैं, परंतु जब परिपक्व अवस्था होती है तो केवल एक भ्रूण बचता है, शेष सभी नष्ट हो जाते हैं। और प्रत्येक भ्रूण में दो बीजपत्र होते हैं। कितने? दो बीजपत्र होते हैं, एक रेडिकल तथा एक प्लूम्यूल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में सबसे बड़ा अंडा पाया जाता है। साइकस में, सिकोया में, पाइनस में, सिलेजिनेला में। पौधों में सबसे बड़ा अंडा किसमें पाया जाता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, पौधों में सबसे बड़ा अंडा साइकस में पाया जाता है। यानी पादप जगत में साइकस के पौधे में सबसे बड़ा बीजांड तथा सबसे बड़ी अंड कोशिका पाई जाती है। किसमें? साइकस के पौधे में सबसे बड़ा बीजांड होता है और सबसे बड़ी अंड कोशिका या कह लीजिए कि एक सेल और ओ स्पोर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्ण मेखला अनुपथ पाए जाते हैं। पर्ण मेखला अनुपथ किसमें पाए जाते हैं? तो इसका आंसर होगा ए, साइकस के तने में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफ्यूजन ऊतक उपस्थित होता है पत्तियों में। किसकी पत्तियों में ट्रांसफ्यूजन ऊतक उपस्थित होता है बताना है। ड्रायोपेटेरिस, साइकस की, पाइनस की, साइकस और पाइनस दोनों की। ये क्वेश्चन टीजीटी 2005 में पूछा गया और पीजीटी 2010 में पूछा गया। यही क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताया है कई बार कि टीजीटी और पीजीटी में घुमा घुमा करके प्रश्न पूछे जाते हैं, कभी इसमें कभी उसमें, तो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसका आंसर होगा डी, साइकस और पाइनस दोनों की पत्तियों में ट्रांसफ्यूजन ऊतक उपस्थित होता है। बता दें कि साइकस पे ये ऊतक ट्रैकिड्स के बने होते हैं। जो साइकस होता है इसमें ये ऊतक ट्रैकिड्स के बने होते हैं, जबकि पाइनस में ये ऊतक ट्रैकिड्स तथा पैरेन्काइमा दोनों के बने होते हैं। और इन ऊतकों का कार्य जल और खनिजों का अंतिम सिरों तक परिवहन करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधे का ओव्यूल सबसे बड़ा होता है? ऐसा कौन सा पौधा है जिसका ओव्यूल सबसे बड़ा होता है? तो इसका आंसर होगा सी, साइकस का ओव्यूल सबसे बड़ा होता है। तो बता दें कि समस्त पादप जगत में सबसे बड़ा ओव्यूल साइकस के पौधे का होता है। समस्त पादप जगत में सबसे बड़ा ओव्यूल किसका? साइकस के पौधे का। और मैंने बताया था सबसे बड़े नर युग्मक किसमें? तो साइकस में। सबसे बड़ा ओव्यूल तो साइकस में। और साइकस के नर युग्मक या शुक्राणु जिन्हें एंथेरोजोइड्स कहा जाता है, ये भी समस्त पादप में सबसे बड़े होते हैं। अभी मैंने आपको बताया भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीक लकड़ी प्राप्त की जाती है। टीक लकड़ी किससे प्राप्त की जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा B, Tectona grandis. Tectona grandis से टीक लकड़ी प्राप्त की जाती है। ये टीक लकड़ी सागौन के वृक्ष से प्राप्त होती है। जो सागौन का वृक्ष होता है इससे टीक लकड़ी प्राप्त होती है और इसी का वानस्पतिक नाम होता है टेक्टोना ग्रैंडिस। सागौन का क्या नाम है वानस्पतिक नाम? टेक्टोना ग्रैंडिस नाम होता है और यह एक आवृत बीजी पौधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीक की लकड़ी प्राप्त होती है। देखिए घुमाकर प्रश्न पूछा गया, वो टीजीटी 2004 में पूछा गया था, ये टीजीटी 2005 में पूछा गया है। टीक लकड़ी किससे प्राप्त होती है? तो टेक्टोना ग्रैंडिस से टीक लकड़ी प्राप्त होती है। यानी अनावृत बीजियों में भ्रूणपोष होता है। जो अनावृत बीजी होते हैं पौधे, उनमें भ्रूणपोष कैसा होता है? बहुगुणित, त्रिगुणित, द्विगुणित, अगुणित, कैसा भ्रूणपोष होता है? ये क्वेश्चन टीजीटी 2003 में पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा डी, अगुणित। अनावृत बीजियों में भ्रूणपोष अगुणित होता है। बताते चलें कि जितने भी अनावृत बीजी पौधे होते हैं इनमें भ्रूणपोष या एंडोस्पर्म निषेचन के पहले ही बन जाता है और यह एक अगुणित संरचना होती है। और इन पौधों में जो भ्रूणपोष होता है, भ्रूणपोष मादा युग्मकोद्भिद को प्रदर्शित करता है। भ्रूणपोष क्या करता है प्रदर्शित? मादा युग्मकोद्भिद को प्रदर्शित करता है। और अगर इसके विपरीत देखा जाए तो आवृत बीजी पौधों में भ्रूणपोष निषेचन के बाद बनता है, जो कि त्रिगुणित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमेटोफोर इनमें से सहायक होते हैं। किसमें सहायक हैं? कार्बोहाइड्रेट उपापचय में, प्रोटीन संश्लेषण में, वाष्पोत्सर्जन में, श्वसन में। तो इसका आंसर होगा डी, निमेटोफोर श्वसन में सहायक होते हैं या रेस्पिरेशन में सहायक होते हैं। तो निमेटोफोर श्वसन में सहायक हैं और ये वायवीय जड़ें दलदल से बाहर सीधी निकली रहती हैं। होती क्या है ये वास्तव में? वायवीय जड़ें होती हैं और दलदल से बाहर निकली रहती हैं। कैसे? जैसे खूंटी निकली रहती है, बिल्कुल खूंटी जैसी संरचना बनाती हैं। और ये जड़ें ऋणात्मक गुरुत्वाकर्षी होती हैं। ऋणात्मक गुरुत्वाकर्षी का मतलब है कि गुरुत्व के विपरीत ऊपर की ओर निकली रहती हैं, नीचे की ओर नहीं। और इन पर अनेक छिद्र भी पाए जाते हैं, यानी इन जड़ों पर छोटे-छोटे से छिद्र भी होते हैं। मैनग्रोव जो पौधे होते हैं उनके विशेष लक्षण होते हैं। उदाहरण के रूप में जैसे राइजोफोरा की जो जड़ें होती हैं उसमें निमेटोफोर निकलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमेटोफोर एक विशेष प्रकार की परिवर्तित जड़ें हैं जो मदद करती हैं, यानी निमेटोफोर की जड़ें किसमें मदद करती हैं? श्वसन में, प्रकाश संश्लेषण में, वाष्पोत्सर्जन में, इनमें से कोई में नहीं। तो इसका आंसर आप सभी लोग जान गए होंगे, होगा पहला, निमेटोफोर श्वसन में मदद करती हैं, रेस्पिरेशन में मदद करती हैं। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब पुंकेसर के तंतु स्वतंत्र होते हैं और परागकोश जुड़े होते हैं तो इस अवस्था को क्या कहते हैं? पुंकेसर के तंतु स्वतंत्र हों, परागकोश जुड़े हों, ऐसी अवस्था को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा डी, सिंजेनेसियस। बता दें कि सिंजेनेसियस क्या है, तो जब पुष्प के तंतु स्वतंत्र हों, यानी फिलामेंट ऑफ स्टेमन स्वतंत्र हों, फ्री हों, और परागकोश अथवा एंथर आपस में जुड़े हों, तो इसी अवस्था को सिंजेनेसियस कहा जाता है, अथवा हिंदी में कहें तो इसी अवस्था को युक्ताकोशी कहा जाता है। और यह अवस्था मुख्यतः कंपोजिटी कुल के पौधों में पाई जाती है, कंपोजिटी कुल में पाई जाती है। ग्रेमिनी कुल का पुष्पक्रम है, ग्रेमिनी कुल का पुष्पक्रम कौन सा है? तो इसका आंसर होगा डी, सूकिकाओं की सूकी ग्रेमिनी कुल का पुष्पक्रम होता है, उसमें सूकिकाएं होती। बता दें कि ग्रेमिनी कुल का पुष्पक्रम सूकिकाओं की सूकी होता है और अन्य कुलों से विपरीत ग्रेमिनी कुल में पुष्पक्रम की इकाई पुष्प न होकर सूकिकाएं ही होती हैं। प्रत्येक सूकिकाओं में एक अत्यंत सूक्ष्म अक्ष होता है जिसे रैकिला कहा जाता है। अक्ष को क्या कहते हैं? रैकिला। गेहूं, मक्का, बाजरा ग्रामिनी कुल के प्रमुख सदस्य होते हैं। जितने भी घास कुल के पौधे होते हैं इसको घास कुल भी कहा जाता है, वो सब इसी में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घास परिवार में बीज पत्र कहलाता है, क्या कहलाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, स्क्यूटेलम, बीजपत्रोपरिक, बीजपत्राधार, टेगेलम। तो इसका आंसर होगा पहला, घास परिवार में बीजपत्र स्क्यूटेलम कहलाता है। घास परिवार का है तो ग्रेमिनी कुल को घास परिवार के नाम से भी जानते हैं और ग्रेमिनी को ही पोएसी कुल भी कहा जाता है। ग्रेमिनी को तीनों नाम जान लीजिए, ग्रेमिनी कुल, पोएसी कुल, घास परिवार, ये सब एक ही है, किसी भी नाम से पूछा जा सकता है। तो इनमें बीज पत्र जो होते हैं वे स्क्यूटेलम कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोएसी नया नाम है किसका?
रोजेसी, ग्रेमिनी, वेटेसी, इनमें से कोई नहीं। पोएसी किसका नया नाम है? तो अभी हमने बताया था ग्रेमिनी को पोएसी कुल भी कहा जाता है, तो इसका आंसर होगा बी, ग्रेमिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस पौधे का वानस्पतिक नाम बताइए जिससे चाय मिलती है। जिससे चाय मिलती है उस पौधे का वानस्पतिक नाम बताना है, तो इसका आंसर होगा बी, कामेलिया साइनेंसिस। कामेलिया साइनेंसिस पौधे से चाय प्राप्त होती है। आप लोगों को बताते चलें कि ये थिएसी कुल का पौधा है, जो चाय होती है कैमेलिया साइनेंसिस है, ये थिएसी कुल का पौधा है और चाय के उत्तेजक गुण इसमें उपस्थित कैफीन नामक एल्कलाइड के कारण होते हैं। जो उत्तेजक गुण होते हैं इसमें कौन सा एल्कलाइड होता है? कैफीन होता है, उसी के कारण होते हैं। कम मात्रा में कैफीन मानसिक व पेशी उत्तेजक के रूप में कार्य करता है। अगर थोड़ी सी मात्रा में हो तो मानसिक व पेशियों के उत्तेजक के रूप में कार्य करता है। इसके अतिरिक्त चाय में 2.5% थीन, चाय में क्या होता है? 2.5% थीन होता है, 13 से 18% टैनिन होता है और वाष्पशील तेल पाए जाते हैं। इतनी सारी चीजें चाय में पाई जाती हैं। चाय का रंग व इसका तीखा स्वाद इसमें उपस्थित टैनिन के कारण होता है। जो तीखा स्वाद होता है और रंग होता है वो उसमें कौन सा उपस्थित होता है? टैनिन उपस्थित होता है पदार्थ, इसके कारण होता है। और चाय की पत्ती का रंग तथा उनकी क्यूरिंग के आधार पर चाय की गुणवत्ता निर्धारित की जाती है। जो चाय की पत्ती का रंग होता है इसके आधार पर चाय की गुणवत्ता निर्धारित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय की गुणवत्ता निर्भर करती है। देखिए क्वेश्चन आ गया है, तो चाय की गुणवत्ता किस पर निर्भर करेगी? पत्तियों के रंग पर चाय की गुणवत्ता निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस पौधे से चाय प्राप्त होता है? फिर से देखिए घुमाकर प्रश्न पूछा गया है, तो चाय किस पौधे से प्राप्त होगा? कामेलिया साइनेंसिस से चाय प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू एवं आलू किस कुल के पौधे होते हैं? तंबाकू और आलू किस कुल के पौधे हैं? सोलेनेसी, कुकरबिटेसी, रोजेसी, म्यूसेसी, किस कुल के पौधे होते हैं तंबाकू और आलू? इसका आंसर होगा पहला, सोलेनेसी कुल में तंबाकू और आलू पाए जाते हैं। तो ये सोलेनेसी कुल का पौधा है और तंबाकू और आलू का वनस्पतिक नाम क्रमशः, यानी तंबाकू का वनस्पतिक नाम निकोटियाना टेबेकम, निकोटियाना टेबेकम तंबाकू का वनस्पतिक नाम होता है और आलू का वनस्पतिक नाम सोलेनम ट्यूबरोसम, सोलेनम ट्यूबरोसम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केला किस कुल में आता है? जो केला है ये किस कुल में आता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, मालवेसी, म्यूजेसी, लेबिएटी, यूफोरबिएसी। केला किस कुल का पौधा है? तो इसका आंसर होगा बी, केला म्यूजेसी कुल का पौधा है। आपको बता दें कि इस कुल के पौधे प्रायः विशालकाय शाक होते हैं, विशालकाय होते हैं, शाक होते हैं। ये एक बीजपत्री होते हैं। जितने भी म्यूजेसी कुल के पौधे होते हैं वो विशालकाय होते हैं, शाक होते हैं, एक बीजपत्री होते हैं। इनके प्रत्येक पौधे में एक शीर्षस्थ पुष्पक्रम होता है, एक सबसे शीर्ष पर एक पुष्पक्रम होता है जो प्रकंद में उत्पन्न होकर आभासी स्तंभ के शीर्ष से बाहर आता है और इस कुल के पुष्पक्रम को स्पेडिक्स कहते हैं। जो म्यूजेसी है, म्यूजेसी कुल के जितने भी पौधे होते हैं उनके पुष्पक्रम को क्या कहा जाता है? स्पेडिक्स कहा जाता है, जिसमें रंगीन स्पेथ सदृश सहपत्रों में लिपटे मोटे व मांसल रेशीम पुष्पक्रम होते हैं। जैसा कि आप लोगों ने केले में देखा होगा, रंगीन सा पुष्पक्रम निकलता है पहले शुरुआत में, और पुष्पों के खिलते ही ये सहपत्र जो रंगीन वाले होते हैं गिर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केले का पुष्पक्रम होता है, केले का पुष्पक्रम कैसा होता है? तो अभी मैंने आप लोगों को बताया था केले का पुष्पक्रम स्पेडिक्स होता है, तो इसका आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आड़ू का वानस्पतिक नाम क्या है? आड़ू का वानस्पतिक नाम बताना है, तो इसका आंसर होगा डी, प्रूनस पर्सिका आड़ू का वानस्पतिक नाम होता है। आपको बता दें कि आड़ू का वानस्पतिक नाम प्रूनस पर्सिका है और ये रोजेसी कुल का पौधा है। किस कुल का? रोजेसी कुल का पौधा है और इसका फल खाने योग्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा पौधा औषधीय है? इनमें से कौन सा ऐसा पौधा है जो औषधीय है? तो इसका आंसर होगा राउल्फिया सर्पेटाइना। राउल्फिया सर्पेटाइना औषधीय होता है। आपको बता दें कि राउल्फिया सर्पेटाइना को सर्पगंधा कहा जाता है। इसको क्या कहते हैं? सर्पगंधा। और सर्पगंधा का वानस्पतिक नाम होता है राउल्फिया सर्पेटाइना। ये जो इसका परिवार है पूरा द्विबीजपत्री होता है, बहुवार्षिक होता है, झाड़ीदार होता है और औषधीय पौधा है। इस पौधे का पता सर्वप्रथम लियोनार्ड राल्फ ने सन 1582 ईस्वी में लगाया था। आपको बताते चले और भी जानकारी थोड़ी सी कि सर्पगंधा के औषधीय गुण मुख्यतः पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं और इनमें अनेक क्षार या एल्कलाइड्स भी पाए जाते हैं, जिसमें रेस्प्रीन महत्वपूर्ण होता है। रेस्प्रीन जो है ये महत्वपूर्ण होता है। इनकी जड़ों में क्षार के अतिरिक्त अनेक कार्बनिक पदार्थ और खनिज लवण भी पाए जाते हैं। सर्पगंधा की जड़ें पित्त, पौष्टिक, ज्वरहर, निद्राकार, गर्भाशय उत्तेजक तथा विषहर होती हैं और जड़ का रस जो होता है वो अति तनाव में काम आता है, उच्च रक्तचाप में काम आता है। ये बहुमूल्य औषधियां होती हैं। हिस्टीरिया, मिर्गी, घबराहट, मानसिक असंतुलन, पागलपन, अनिद्रा आदि रोगों के उपचार में सर्पगंधा का प्रयोग किया जाता है या राउल्फिया सर्पेटाइना का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेस्प्रीन एल्कलाइड किसके जड़ से प्राप्त होता है? देखिए क्वेश्चन उसी में से पूछा गया है, तो इसका आंसर होगा डी, राउल्फिया सर्पेटाइना से रेस्प्रीन एल्कलाइड प्राप्त होता है। राउल्फिया सर्पेंटाइना है क्या? तो मैंने बताया सर्पगंधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एल्कलाइड राउल्फिया सर्पेंटाइना से प्राप्त होता है? तो इसका आंसर होगा सी, रेस्प्रीन राउल्फिया सर्पेंटाइना से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधे की जड़ों से अति तनाव की दवा बनाई जाती है या दवा प्राप्त की जाती है? तो इसका आंसर होगा सर्पगंधा या राउल्फिया सर्पेंटाइना से, यानी ऑप्शन सही होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पादपों में से किस एक की जड़ों से एक औषधि बनता है जो मानसिक असंतुलन को ठीक करता है? तो इसका आंसर होगा सी, राउल्फिया सर्पेंटाइना से या सर्पगंधा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्कलाइड रेस्प्रीन जड़ों में होता है। एल्कलाइड रेस्प्रीन किसकी जड़ों में होता है? तो इसका आंसर होगा सी, राउल्फिया सर्पेंटाइना से। अब देखिए कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं बार बार करके सर, सर्पगंधा से या राउल्फिया सर्पेंटाइना से, सबको आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोकस सेटाइवस का साधारण नाम क्या है? तो क्रोकस सेटाइवस का साधारण नाम क्या होगा? लौंग, केसर, लाल मिर्च, काली मिर्च। आंसर सही होगा इसमें बी, केसर क्रोकस सटाइवस का साधारण नाम है। बताते चलें कि क्रोकस जो होता है, क्रोकस सेटाइवस का साधारण नाम केसर होता है और यह इरिडेसी कुल का पौधा है, इरिडेसी कुल का पौधा होता है। यह पौधे के पुष्प के सूखे हुए स्टिग्मा तथा स्टाइल के ऊपरी भाग से प्राप्त किया जाता है। जो केसर बनाई जाती है वो जो पुष्प होता है, फ्लावर होता है, उसके स्टिग्मा तथा स्टाइल के ऊपरी भाग से प्राप्त किया जाता है। यानी जो वर्तिकाग्र होता है और जो वर्तिका होती है, इसके ऊपरी भाग से केसर प्राप्त की जाती है। इसका उपयोग मुख्यतः मसालों के रूप में किया जाता है और यह विश्व का सबसे कीमती मसाला होता है, मोस्ट कॉस्टली मसाला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोकस के पुष्प का वह भाग जिससे केसर बनता है क्या कहलाता है? तो हम सभी लोग जान चुके हैं, स्टाइल और स्टिग्मा कहलाएगा। आंसर सही होगा इसमें डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केसर एक पौधे से प्राप्त किया जाता है जो निम्न कुल या फैमिली से संबंधित है। केसर किस कुल से संबंधित है? आंसर सही होगा सी, इरिडेसी कुल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओपियम किस पौधे से प्राप्त होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ओपियम किस पौधे से प्राप्त होगा? आंसर सही होगा इसमें से बी, ओपियम किस पौधे से प्राप्त होगा? पैपेवर सोमनीफेरम से प्राप्त होता है। आपको बताते चलें कि पैपेवर सोमनीफेरम पैपेवरेशी कुल का पौधा है, पैपेवरेशी कुल का प्रमुख पौधा होता है और इसका फल अनेक बीज युक्त कैप्सूल होता है। यानी इसमें बहुत सारे बीज भरे रहते हैं जो छिद्र अथवा कपाट के द्वारा स्फुटित होते हैं, जिसको हम लोग अफीम कहते हैं, वो यही पैपेवर सोमनीफेरम ही होता है। इसमें बहुत छोटे छोटे से छिद्र होते हैं, कपाट होते हैं और वहीं से ये फट जाता है। इसके अपरिपक्व कैप्सूल के दूधिये लेटेक्स से अफीम प्राप्त की जाती है। मतलब जब इसका कच्चा जो फल होता है तो उसके जो दूध से अफीम बनाई जाती है या अफीम प्राप्त की जाती है। अर्थात अफीम को क्या कहते हैं? ओपियम कहा जाता है। और अफीम के अनेक एल्कलाइड्स जैसे मार्फिन, कोडीन, पैपेवरीन, नार्कोटीन आदि प्राप्त किए जाते हैं। अफीम अनेक औषधियों में शांतिकर के रूप में प्रयोग की जाती है। बहुत सी औषधियों में यूज किया जाता है इसका। अफीम की लत हानिकारक भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैपेवर पौधे के किस भाग से अफीम प्राप्त की जाती है? तो इसका आंसर होगा बी, कच्चे फल से प्राप्त की जाती है। अभी मैंने आपको बताया था कि जो अपरिपक्व कैप्सूल होता है, जो कच्चा फल होता है, उसके दूधिये लेटेक्स से अफीम प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पादपों में से किसमें मार्फिन एल्कलाइड पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा सी, पेपेवर सोमनीफेरम में मार्फिन एल्कलाइड पाया जाता है। अगर मार्फिन की जगह पर कोडीन कहा जाता तब भी यही होता, पैपेवरीन कहा जाता तब भी यही होता, नार्कोटीन एल्कलाइड कहा जाता तब भी पेपेवर सोमनीफेरम ही होता। कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आप यही बताएंगे। क्यों? क्योंकि ये एल्कलाइड किसके होते हैं? अफीम के अनेक एल्कलाइड हैं। कौन कौन से? मार्फिन, कोडीन, पैपेवरीन, नार्कोटीन, ये सब अफीम के एल्कलाइड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेपेवर सोमनीफेरम का कौन सा भाग निष्कर्षण में प्रयुक्त होता है? तो इसका आंसर होगा डी, बिना पका कैप्सूल निष्कर्षण में प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेपेवर सोमनीफेरम के किस भाग से अफीम प्राप्त की जाती है? तो इसका आंसर होगा सी, अपरिपक्व फल से। देखिए कितनी बार क्वेश्चन वही घुमा घुमा कर पूछा जाता है टीजीटी पीजीटी में। तो किससे? अपरिपक्व फल से, यानी कच्चे फल से प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एल्कलाइड अफीम में पाया जाता है? देखिए फिर से पूछा गया, तो कोडीन, किसी दूसरे को यहाँ पर रख दिया गया, कोडीन एल्कलाइड अफीम में पाया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेपेवर सोमनीफेरम का वह भाग जिससे अफीम प्राप्त की जाती है। देखिए कितनी बार घुमा कर पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या होगा? सी, कच्चे फल से प्राप्त की जाती है। हींग जिस पौधे से प्राप्त की जाती है वह किस कुल से संबंधित है? यानी हींग के पौधे का कुल बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, अम्बेलीफेरी। अम्बेलीफेरी वह कुल है जिसके पौधे से हींग प्राप्त की जाती है। बता दें कि फेरुला एसाफोडिटा, फेरुला एसाफोडिटा और फेरुला फोडिटा, फेरुला एसाफोडिटा, फेरुला फोडिटा, फेरुला रूब्रिकॉलिस आदि पौधों से लेटेक्स प्राप्त किया जाता है और इस लेटेक्स को सुखा करके हींग बनाई जाती है या हींग प्राप्त की जाती है। तो अम्बेलीफेरी को एपीएसी कुल के नाम से भी जाना जाता है। अम्बेलीफेरी को एपीएसी कुल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियोसिया पौधा है। नियोसिया पौधा मृतोपजीवी, सहजीवी, कीटभक्षी पादप, इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? टीजीटी 2010 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, मृतोपजीवी। नियोसिया पौधा मृतोपजीवी पौधा होता है और इसे सामान्य रूप से बर्ड नेस्ट ऑर्चिड भी कहा जाता है। बर्ड नेस्ट ऑर्चिड यह ह्यूमस युक्त मृदा में उत्पन्न होता है, जहां पर ह्यूमस होता है ऐसी मृदा में पाया जाता है और इसमें राइजोम के नीचे जड़ें निकलती हैं। राइजोम यानी तने के नीचे जड़ें निकलती हैं जो कि माइकोराइजा से संयुक्त होती हैं या फंजाई जो माइकोराइजा होता है उससे जुड़ जाती हैं। इस प्रकार ये कवक से अपना भोजन अवशोषित करती रहती हैं, यानी कवक से भोजन को लेती रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रपर्ण है एक कलिका, पर्ण, पर्णवृंत, कंटक। ये क्वेश्चन टीजीटी 2010 में पूछा गया था। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं। प्रपर्ण क्या है बताना है, तो आंसर होगा इसका बी, प्रपर्ण पर्ण होते हैं। तो जितने भी टेरिडोफाइट्स होते हैं या फर्न में पत्तियां सामान्यतः बड़े आकार की होती हैं जिन्हें प्रपर्ण कहा जाता है। यानी फर्न की जो पत्तियां होती हैं, टेरिडोफाइट्स की जो पत्तियां होती हैं बड़े आकार की जो होती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? प्रपर्ण कहा जाता है। और ये जो प्रपर्ण होते हैं ये काफी आकर्षक दिखाई देते हैं, देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, जिस कारण फर्न को सजावटी पौधों के रूप में प्रयोग किया जाता है। चूंकि ये आकर्षक होते हैं, देखने में अच्छे होते हैं, इसलिए इन्हें सजावटी पौधों के रूप में भी लगाया जाता है। ये पत्तियां संयुक्त प्रकार की होती हैं या कंपाउंड टाइप होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा कुल है? सबसे बड़े कुल का नाम बताना है। ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया, एक बार पीजीटी 2010 में, एक बार टीजीटी 2005 में पूछा गया था। चार ऑप्शन आप लोग के सामने दिए गए हैं, इसमें से बताना है सबसे बड़ा कुल कौन सा है। लिलिएसी, सोलेनेसी, कुकरबिटेसी, एस्टरेसी। तो इसका आंसर होगा डी, एस्टरेसी सबसे बड़ा कुल है। और एस्टरेसी कुल को दूसरे नाम से हम लोग जानते हैं जिसे कंपोजिटी कुल कहा जाता है। यानी एस्टरेसी सबसे बड़ा कुल है और इसे कंपोजिटी कुल के नाम से भी जानते हैं। तो कोई भी नाम पूछा जाए, चाहे कंपोजिटी हो तो सबसे बड़ा कुल, एस्टरेसी हो तो सबसे बड़ा कुल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोम पुच्छ रूपांतरण होता है। रोम पुच्छ किसका रूपांतरण है? चार ऑप्शन आप लोग के सामने दिए गए हैं। ये टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, रोम पुच्छ बाह्य दलपुंज का रूपांतरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधे द्वारा रेशा, तेल व जंतुओं के लिए भोजन उत्पन्न किया जाता है? इनमें से ऐसा कौन सा पौधा है जिससे रेशा, तेल और जंतुओं के लिए भोजन बनाया जाता है या उत्पन्न होता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा सी, कपास। कपास से रेशा भी प्राप्त होता है, तेल भी प्राप्त किया जाता है और जंतुओं के लिए भोजन भी उत्पन्न होता है। बता दें आप लोगों को कि कपास मालवेसी कुल का पौधा है। किस कुल में पाया जाता है? मालवेसी कुल का पौधा होता है। और कपास को गैशीपियम भी कहा जाता है, गौशीपियम भी कहते हैं। इनके बीज घने रोमों से ढके रहते हैं, छोटे छोटे से घने घने से रोम होते हैं, फाइबर्स होते हैं जिनसे ढके होते हैं इनके बीज, जो कपास का मुख्य स्रोत होते हैं। और इनके बीजों से तेल प्राप्त होता है, जो खाना पकाने में, साबुन बनाने में, वर्निश आदि के काम आता है। और जो इसकी खाली होती है यानी ऑयल जो केक होता है उस खाली में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होती है जो पशु आहार के रूप में प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गॉसिपियम किस कुल से संबंधित है? तो ये भी अभी मैंने आपको बताया, जो कपास है, कपास को गॉसिपियम भी कहा जाता है। तो कपास या गॉसिपियम किस कुल से संबंधित है? मालवेसी कुल से संबंधित है। ऑप्शन सही होगा इसमें बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास इस परिवार का है, किस परिवार का है? देखिए कितनी बार वही क्वेश्चन घुमा घुमा करके टीजीटी और पीजीटी में पूछे जाते हैं। तो कपास इस परिवार का, किस परिवार का आप बताएंगे? ऑप्शन सही होगा इसमें बी, मालवेसी कुल का कपास होता है। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था और वो वाला 2011 में पूछा गया था। फिर नेक्स्ट है, ग्लूम्स किसका रूपांतरण है? ग्लूम्स किसका रूपांतरण है? तो इसका आंसर होगा डी, सहपत्रों का रूपांतरण ग्लूम्स होते हैं। ग्लूम्स सहपत्र का रूपांतरण है या ब्रैक्ट्स का रूपांतरण होते हैं। और सहपत्र छोटी पत्ती नुमा संरचनाएं होते हैं। जो सहपत्र होते हैं छोटी पत्तीनुमा संरचनाएं हैं जिनके अक्ष में पुष्प विकसित होते हैं। और यदि पुष्प में सहपत्र उपस्थित हो तो पुष्प सहपत्री होता है और यदि नहीं है तो असहपत्री कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस कुल का सीमांत बीजांडन्यास है? ऐसे कुल का नाम बताना है जिसमें बीजांडन्यास सीमांत पाया जाता है। तो इसका आंसर होगा बी, लेग्यूमिनोसी। लेग्यूमिनोसी कुल में सीमांत बीजांडन्यास पाया जाता है और लेग्यूमिनोसी कुल को दलहनी कुल भी कहते हैं और इसे फेबेसी कुल के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेग्यूमिनोसी में बीजांड न्यास होता है, लेग्यूमिनोसी में बीजांड न्यास कैसा होता है? तो अभी मैंने आप लोगों को बताया इसमें बीजांड न्यास कैसा होगा, सीमांत बीजांड न्यास पाया जाता है। आंसर से होगा इसमें डी। देखिए घुमा घुमा करके प्रश्न बार बार करके वही पूछे जाते हैं। फिर से वही प्रश्न है, सीमांत बीजांड न्यास लक्षण है किसका? टीजीटी 2005 में पूछा गया ये प्रश्न। तो इसका आंसर होगा सी, लेग्यूमिनोसी कुल का है सीमांत बीजांड न्यास लक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक तैलीय बीज फसल है? तैलीय बीज फसल बताना है जिससे तेल उत्पन्न होता है। गेंदा, गुलदावदी, गुलाब, सूरजमुखी, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं। कौन सा इसमें से सही होगा? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, सूरजमुखी तैलीय बीज फसल होती है। बता दें कि सूरजमुखी का वैज्ञानिक नाम हेलियंथस एनस होता है। वैज्ञानिक नाम क्या है इसका? हेलियंथस एनस। और यह कंपोजिटी कुल का पौधा है। कंपोजिटी कुल को एस्टेरेसी कुल भी कहा जाता है और इनके बीजों से खाद्य वशीय तेल प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरजमुखी का वैज्ञानिक नाम है। तो अभी मैंने आप लोगों को बताया सूरजमुखी का वैज्ञानिक नाम हेलियंथस एनस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलेनेसी में पुंकेसर होते हैं। कैसे पुंकेसर सोलेनेसी में पाए जाते हैं? युक्त पुंकेसरी, एपिफिलिस, दल लग्न, युक्त कोशी। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था कि सोलेनेसी में पुंकेसर कैसे होंगे, तो आपको बताना है, इसका आंसर होगा सी, दल लग्न होंगे। तो सोलेनेसी कुल जो है, इस कुल में पुंकेसर दल लग्न होते हैं और इसके पुतंत छोटे व असमान तथा परागकोश अग्र स्पर्शी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेट्रोनेला तेल प्राप्त होता है पत्तियों से। किसकी पत्तियों से सेट्रोनेला तेल प्राप्त होता है? ये क्वेश्चन टीजीटी 2005 में पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, सिम्बोपोगॉन नाट्स की। सिम्बोपोगान नाट्स की पत्तियों से सेट्रोनेला तेल प्राप्त होता है। आपको बता दें कि सेट्रोनेला तेल का उपयोग साबुन बनाने में किया जाता है और कीट निवारक भी होता है। कीट कौन से? जैसे मच्छर वगैरह है, इनको भगाने के लिए काम में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्र कंद का रूपांतरण है भूमिगत तने का, पत्तियों के आधारों का, कलिकाओं का, मूलांकुर का। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर क्या होगा बताना है। पत्र कंद एक रूपांतरण है, तो इसका आंसर होगा सी, पत्र कंद कलिकाओं का रूपांतरण होता है। पत्र कंद कायिक या पुष्पीय कलिकाओं का रूपांतरण होता है, चाहे कायिक कहिए यानी वेजिटेटिव, चाहे फ्लोरल या पुष्पीय कहिए, इनका रूपांतरण है। और यह भोजन के संग्रह से फूल जाता है, क्योंकि इसमें भोजन भर जाता है, इकट्ठा हो जाता है, इसलिए यह फूल जाता है। पत्रकंद कायिक जनन में सहायक होता है या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में सहायक होता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पुंकेसरों की युक्त परागकोशी अवस्था पाई जाती है लेबिएटी, सोलेनेसी, मालवेसी, एस्टेरेसी। एस्टेरेसी को कंपोजिटी भी कहा जाता है। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था कि पुंकेसरों की युक्त परागकोशी अवस्था किसमें पाई जाती है। आंसर सही होगा इसका डी, एस्टेरेसी कुल में या कंपोजिटी कुल में पुंकेसरों की युक्त परागकोशी अवस्था पाई जाती है और इनके पुमंग युक्त कोशी व दल लग्न पुंकेसरों से निर्मित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युक्त कोशी पुंकेसर पाया जाता है। देखिए पहले पूछा गया था पुंकेसरों की युक्त कोशी अवस्था पाई जाती है, अब पूछा गया है युक्त कोशी पुंकेसर पाया जाता है किसमें। टीजीटी 1999 में पूछा गया था यह प्रश्न, तो इसका आंसर होगा पहला कंपोजिटी कुल में या एस्टेरेसी कुल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइथियम या कटोरिया पुष्पक्रम लक्षण है किस कुल का? कटोरिया या साइथियम। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन कटोरिया का लक्षण है? टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, यूफोरबिएसी कुल का होता है। बता दें कि साइथियम या कटोरिया पुष्पक्रम यूफोरबिएसी कुल का लक्षण है और यह यूफोरबिया की अनेक जातियों में पाया जाता है। इसमें कटोरे की आकृति का एक सहपत्र चक्र दिखाई देता है, इसीलिए इसको कटोरिया कहा जाता है, क्योंकि कटोरे की आकृति का सहपत्र चक्र बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूफोरबिया हिरसुटा में पुष्पक्रम होता है कैसा? यूफोरबिया हिरसुटा में पुष्पक्रम कैसा पाया जाता है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन ये आया था, इसका आंसर होगा बी, साइथियम में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइथियम पुष्पक्रम विशिष्ट लक्षण है, किसका विशिष्ट लक्षण होता है? टीजीटी 2000 में क्वेश्चन आया था ये, इसका आंसर होगा डी, यूफोर्बिया का विशिष्ट लक्षण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षीर तथा एक लिंगी पुष्पयुक्त पौधे पाए जाते हैं। क्षीर तथा एक लिंगी पुष्पयुक्त पौधे किसमें पाए जाते हैं? तो इसका आंसर होगा सी, यूफोरबिएसी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरजमुखी का वैज्ञानिक नाम है। तो अभी मैंने आप लोगों को बताया सूरजमुखी का वैज्ञानिक नाम हेलियंथस एनस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलेनेसी में पुंकेसर होते हैं। कैसे पुंकेसर सोलेनेसी में पाए जाते हैं? युक्त पुंकेसरी, एपिफिलिस, दल लग्न, युक्त कोशी। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था कि सोलेनेसी में पुंकेसर कैसे होंगे, तो आपको बताना है, इसका आंसर होगा सी, दल लग्न होंगे। तो सोलेनेसी कुल जो है, इस कुल में पुंकेसर दल लग्न होते हैं और इसके पुतंत छोटे व असमान तथा पराकोश अग्र स्पर्शी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेट्रोनेला तेल प्राप्त होता है पत्तियों से। किसकी पत्तियों से सेट्रोनेला तेल प्राप्त होता है? ये क्वेश्चन टीजीटी 2005 में पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, सिम्बोपोगॉन नाट्स की। सिम्बोपोगान नाट्स की पत्तियों से सेट्रोनेला तेल प्राप्त होता है। आपको बता दें कि सेट्रोनेला तेल का उपयोग साबुन बनाने में किया जाता है और कीट निवारक भी होता है। कीट कौन से? जैसे मच्छर वगैरह है, इनको भगाने के लिए काम में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्र कंद का रूपांतरण है। भूमिगत तने का, पत्तियों के आधारों का, कलिकाओं का, मूलांकुर का। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर क्या होगा बताना है। पत्र कंद एक रूपांतरण है, तो इसका आंसर होगा सी, पत्र कंद कलिकाओं का रूपांतरण होता है। पत्र कंद कायिक या पुष्पीय कलिकाओं का रूपांतरण होता है, चाहे कायिक कहिए यानी वेजिटेटिव, चाहे फ्लोरल या पुष्पीय कहिए, इनका रूपांतरण है। और यह भोजन के संग्रह से फूल जाता है, क्योंकि इसमें भोजन भर जाता है, इकट्ठा हो जाता है, इसलिए यह फूल जाता है। पत्रकंद कायिक जनन में सहायक होता है या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में सहायक होता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पुंकेसरों की युक्त पराकोशी अवस्था पाई जाती है। लेबिएटी, सोलेनेसी, मालवेसी, एस्टेरेसी। एस्टेरेसी को कंपोजिटी भी कहा जाता है। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था कि पुंकेसरों की युक्त पराकोशी अवस्था किसमें पाई जाती है। आंसर सही होगा इसका डी, एस्टेरेसी कुल में या कंपोजिटी कुल में पुंकेसरों की युक्त पराकोशी अवस्था पाई जाती है और इनके पुमंग युक्त कोशी व दल लग्न पुंकेसरों से निर्मित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युक्त कोशी पुंकेसर पाया जाता है। देखिए पहले पूछा गया था पुंकेसरों की युक्त कोशी अवस्था पाई जाती है, अब पूछा गया है युक्त कोशी पुंकेसर पाया जाता है किसमें। टीजीटी 1999 में पूछा गया था यह प्रश्न, तो इसका आंसर होगा पहला कंपोजिटी कुल में या एस्टेरेसी कुल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइथियम या कटोरिया पुष्पक्रम लक्षण है किस कुल का? कटोरिया या साइथियम। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन कटोरिया का लक्षण है? टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, यूफोरबिएसी कुल का होता है। बता दें कि साइथियम या कटोरिया पुष्पक्रम यूफोरबिएसी कुल का लक्षण है और यह यूफोरबिया की अनेक जातियों में पाया जाता है। इसमें कटोरे की आकृति का एक सहपत्र चक्र दिखाई देता है, इसीलिए इसको कटोरिया कहा जाता है, क्योंकि कटोरे की आकृति का सहपत्र चक्र बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूफोरबिया हिरसुटा में पुष्पक्रम होता है कैसा? यूफोरबिया हिरसुटा में पुष्पक्रम कैसा पाया जाता है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन ये आया था, इसका आंसर होगा बी, साइथियम में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइथियम पुष्पक्रम विशिष्ट लक्षण है, किसका विशिष्ट लक्षण होता है? टीजीटी 2000 में क्वेश्चन आया था ये, इसका आंसर होगा डी, यूफोरबिया का विशिष्ट लक्षण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षीर तथा एक लिंगी पुष्पयुक्त पौधे पाए जाते हैं। क्षीर तथा एक लिंगी पुष्पयुक्त पौधे किसमें पाए जाते हैं? तो इसका आंसर होगा सी, यूफोरबिएसी में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से किसमें साइकोनस फल पाया जाता है? इनमें से किसमें साइकोनस फल पाया जाता है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं। साइकोनस फल किसमें पाया जाता है? आंसर सही होगा इसका डी, फाइकस में साइकोनस फल पाया जाता है। बता दें कि फाइकस को अंजीर कहते हैं, फाइकस कहो चाहे अंजीर कहो, जिसे फिग अंग्रेजी में कहा जाता है, ये साइकोनस फल इसी में पाया जाता है। यह एक प्रकार का संग्रंथित फल है, कंपोजिट फ्रूट्स होता है और यह हाइपंथोडियम पुष्पक्रम से विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पुष्पक्रम अंजीर में पाया जाता है? रेसिम, स्पाइकलेट, कैपिटुलम, हाइपेंथोडियम। कौन सा पुष्पक्रम अंजीर में पाया जाता है? चार ऑप्शन आप लोग के सामने हैं, इसका आंसर होगा डी। कौन सा पुष्पक्रम अंजीर में? तो हाइपेंथोडियम पुष्पक्रम अंजीर में पाया जाता है। हाइपेंथोडियम को उदम्बरु भी कहा जाता है हिंदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइपेंथोडियम पुष्पक्रम एक प्रमुख लक्षण है किसका? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, हाइपेंथोडियम पुष्पक्रम फाइकस का प्रमुख लक्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधे की छाल से मलेरिया की प्रसिद्ध दवा उत्पन्न होती है? इसमें से कौन सा ऐसा पौधा है जिसकी छाल से मलेरिया की प्रसिद्ध दवा उत्पन्न होती है, बनाई जाती है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, सिनकोना पौधे की छाल से मलेरिया की प्रसिद्ध दवा बनाई जाती है। आपको बता दें कि सिनकोना की छाल से मलेरिया की प्रसिद्ध दवा कुनैन उत्पन्न होती है। कुनैन और सिनकोना कैलिशाया, सिनकोना लेजरियाना आदि से कुनैन प्राप्त होती है और इस कुनैन का प्रयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है, क्योंकि कुनैन जो होता है ये ज्वर नाशक होता है, मलेरिया को दूर करता है, बुखार को दूर करता है, मलेरिया रोधी होता है और दर्द निवारक औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। सिनकोना रूबिएसी कुल का पौधा है, रूबिएसी कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे की छाल से इनमें से कौन सी दवा मिलती है? कौन सी दवा पौधे की छाल से प्राप्त होती है? तो अभी मैंने बताया है कुनैन जो होती है ये पौधे की छाल से प्राप्त होती है और किस पौधे से? तो सिनकोना की छाल से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया ठीक करने वाली दवा प्राप्त होती है। मलेरिया बुखार को ठीक करने वाली दवा किसमें से प्राप्त होती है? टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, सिनकोना की छाल से मलेरिया ठीक करने वाली दवा प्राप्त होती है। तो जो सिनकोना की छाल है इससे कुनैन प्राप्त होती है और कुनैन से मलेरिया ठीक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस पौधे से पैरा रबर प्राप्त होता है उसका वानस्पतिक नाम है, यानी इनमें से ऐसा कौन सा पौधा है जिससे पैरा रबर प्राप्त होता है? तो इसका आंसर होगा बी, हेविया ब्रेसिलिएंसिस। हेविया ब्रेसिलिएंसिस से, यानी इस पौधे से पैरा रबर प्राप्त होती है। बता दें कि इसके वृक्ष से उत्पन्न लेटेक्स से उच्च कोटि की रबर प्राप्त होती है और यह यू फोर बी ए सी कुल का पौधा है। जो हेविया ब्रेसिलिएंसिस है ये यू फोर बी ए सी कुल का पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पौधा जंगल की आग के नाम से जाना जाता है? ऐसा कौन सा पौधा है जो जंगल की आग के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा B, Butea monosperma. Butea monosperma जंगल की आग के नाम से जाना जाता है। बता दें कि इसे पलास, ठाक तथा तोता ट्री के नाम से भी जानते हैं। इसे पलास भी कहते हैं, ढाक भी कहा जाता है, तोता ट्री के नाम से भी जाना जाता है। यह फेबेसी कुल का पौधा है, फेबेसी कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुमंग की चतुर्दीर्घी अवस्था एक लाक्षणिक विशेषता है इसकी, किसकी? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, क्रूसीफेरी कुल की। बता दें कि पुमंग की चतुर्दीर्घी अवस्था क्रूसीफेरी या क्रूसीफेरी को ब्रेसिकेसी कहा जाता है। इस कुल की एक लाक्षणिक विशेषता होती है, इसके पुमंग में छह पृथक पुंकेसर होते हैं, सिक्स अलग अलग पुंकेसर पाए जाते हैं। बाहरी दो पुंकेसर छोटे पार्श्व स्थित होते हैं, जबकि भीतरी चार बड़े व अग्र पश्च स्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषकों द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले हरे खाद पौधे मुख्यतः होते हैं। हरे खाद वाले पौधे मुख्यतः किस कुल से होते हैं? कंपोजिटी, लेगुमिनोसी, सोलेनेसी, पोएसी। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, लेग्यूमिनोसी कुल के जो पौधे होते हैं उनसे हरी खाद बनाई जाती है। तो कृषकों द्वारा मुख्यतः लेग्यूमिनोसी कुल के पौधों का उपयोग हरी खाद बनाने में किया जाता है। इन पौधों की पार्श्व जड़ों से ग्रंथियां पाई जाती हैं, जो पार्श्व जड़ें होती हैं उसमें ग्रंथियां पाई जाती हैं जिनमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु राइजोबियम पाए जाते हैं और ये जीवाणु वायुमंडल की मुक्त नाइट्रोजन को पौधों तक पहुंचाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपोजिटी से संबंधित कौन सा वाक्य गलत है? कंपोजिटी कुल से संबंधित इनमें से कौन सा वाक्य गलत है बताना है। मुंडक पुष्पक्रम, जायांगधर पुष्प, युक्त कोशी परागकोश, सिपसेला फल। इसका आंसर होगा बी, जायांगधर पुष्प। ये वाक्य गलत है, बाकी तीनों वाक्य सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट का बैट किस पौधे की लकड़ी से तैयार किया जाता है? क्रिकेट का बैट किस पौधे की लकड़ी से तैयार करते हैं? तो इसका आंसर होगा बी, क्रिकेट का बैट सैलिक्स परप्यूरिया, सैलिक्स परप्यूरिया के पौधे की लकड़ी से तैयार किया जाता है। आप लोगों को बता दें कि मोरस एल्बा की लकड़ी से बहुत से खेल के सामान जैसे hockey stick, tennis racket, cricket stump आदि बनाए जाते हैं, जबकि सैलिक्स परप्यूरिया से क्रिकेट का बैट बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पुष्प सूर्यमुखी में पाया जाता है? ऐसा कौन सा पुष्प है जो सूर्यमुखी में पाया जाता है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, कैपिटुलम। तो कैपिटुलम पुष्पक्रम सूर्यमुखी में पाया जाता है। बता दें कि शीर्ष अथवा मुंडक पुष्पक्रम सूर्यमुखी में पाया जाता है और इसमें मुख्य अक्ष या आशय चपटा होता है और पुष्पक आवृत्तीय होते हैं तथा आशय पर इकट्ठे लगे रहते हैं। पुष्पक प्राय दो प्रकार के होते हैं, बाहर की ओर और अंदर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैपिटुलम पुष्पक्रम पाया जाता है किसमें? आंसर होगा ए, एजरेटम में पाया जाता है, एजरेटम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूजायांगधर किस कुल का विशिष्ट लक्षण होता है? पूजायांगधर, तो इसका आंसर होगा बी, कैपेरिडेसी। कैपेरिडेसी का विशिष्ट लक्षण होता है पूजायांगधर। और आपको बता दें कि इसमें पुमंगधर तथा जायांगधर दोनों उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेब किस कुल से संबंधित है? सेब किस कुल से संबंधित है? ऑप्शन सही होगा पहला, रोजेसी कुल से सेब संबंधित है और सेब द्विबीजपत्री पौधा होता है, डाइकोटिलेडोनस प्लांट होता है। यह रोजेसी कुल से जुड़ा हुआ है या रोजेसी कुल में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पामी कुल का वैकल्पिक नाम बताइए।
पामी कुल का वैकल्पिक नाम बताना है, तो इसका आंसर होगा सी, एरिकेसी। पामी कुल का वैकल्पिक नाम एरिकेसी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपारी का वानस्पतिक नाम है। सुपारी का वानस्पतिक नाम क्या है? तो इसका आंसर होगा बी, सुपारी का वानस्पतिक नाम एरेका कैटेचू है, एरेका कैटेचू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एक बीजपत्री कुल है? ऐसा कौन सा इसमें से कुल है जो एक बीजपत्री है? आंसर होगा इसमें पहला पामी और बी वाला पोएसी, यानी आंसर से होगा डी, ए तथा बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा बीट शुगर उत्पन्न करता है? कौन सा पौधा बीट शुगर उत्पन्न करता है? तो इसका आंसर होगा D, Beta vulgaris. Beta vulgaris beet sugar उत्पन्न करता है। आप लोगों को बता दें कि बीट शुगर चुकंदर के पौधे से प्राप्त किया जाता है। जो बीट शुगर है ये चुकंदर के पौधे से प्राप्त किया जाता है और इसका वानस्पतिक नाम बीटा वल्गेरिस है। वानस्पतिक नाम बीटा वल्गेरिस है। यह अपरंथेसी परिवार का सदस्य होता है, अमरंथेसी, और इससे प्राप्त शर्करा अर्थात बीट में या शुगर में sodium, potassium, phosphorus, chlorine, iodine तथा अन्य महत्वपूर्ण विटामिन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीटा वल्गेरिस का शर्करा उत्पन्न करने वाला भाग है। बीटा वल्गेरिस का ऐसा कौन सा भाग है जो शर्करा उत्पन्न करता है? तो आंसर होगा सी, जड़ भाग, यानी वही चुकंदर का जो जड़ वाला भाग है जो हम लोग खाते हैं उसी से शुगर उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीफा या सीताफल है, इसमें से सीताफल क्या है बताना है। संग्रंथित फल, एकल फल, पुंज फल, साइकोनस फल। तो इसका आंसर होगा सी, शरीफा पुंज फल होता है, यानी एग्रीगेट फ्रूट होता है और यह बेरी पुंज फल कहलाता है, बेरीज पुंज फल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडक पुष्पक्रम किस कुल का विशिष्ट लक्षण है? मुंडक पुष्पक्रम, तो इसका आंसर होगा बी, मुंडक पुष्पक्रम कंपोजिटी कुल का लक्षण विशेष होता है। यानी मुंडक पुष्पक्रम जो है ये कंपोजिटी कुल का विशिष्ट लक्षण है और ये प्राय असीमाक्ष, समसिख अथवा संयुक्त मुंडकों में विन्यासित होता है और प्रत्येक मुंडकों में पुष्पकों की संख्या कुछ या अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंघाड़े के फल में दोनों कांटे सदृश संरचनाएं किससे विकसित होती हैं अथवा क्या प्रदर्शित करती हैं? तो आंसर इसमें कौन सा सही होगा आपको बताना है। टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, रूपांतरित बाह्यदल पत्र होते हैं। जो कांटे होते हैं वे रूपांतरित हो जाते हैं, कांटों में जो बाह्यदल पत्र होते हैं वही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंघाड़े के फल में कांटे होते हैं रूपांतरित, किसके रूपांतरित होते हैं? तो इसका आंसर होगा बी, बाह्य दलपुंज के या कैलिक्स के रूपांतरण होते हैं कांटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघु क्लब मास प्रचलित नाम है। ये जो लघु क्लब मास है ये किसका प्रचलित नाम है ये बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से किसका प्रचलित नाम है ये? ये टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला सिलेजिनेला। सिलेजिनेला का प्रचलित नाम लघु क्लब मास है, लघु क्लब मास। ये जो आप चित्र देख रहे हैं ये सिलेजिनेला का चित्र है। सिलेजिनेला का चित्र मैंने आपको दिखाया हुआ है। और सिलेजिनेला का प्रचलित नाम क्या होता है? लघु क्लब मास। पॉइंट बी नोटेड, लघु क्लब मास होता है, लिटिल क्लब मास है। और इसे स्पाइक मॉस भी कहते हैं। क्या कहा जाता है? स्पाइक मॉस के नाम से भी जाना जाता है। जबकि जो लाइकोपोडियम होता है, लाइकोपोडियम को क्लब मास कहा जाता है। इसे लघु क्लब मास, लाइकोपोडियम को क्लब मास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे क्लब मास कहते हैं? टीजीटी 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, जबकि जो पहला वाला प्रश्न मैंने बताया है वो टीजीटी 2010 में पूछा गया था और उसमें पूछा गया था कि लघु क्लब मास किसे कहते हैं, तो लघु क्लब मास सिलेजिनेला को बताया गया था या उसे ही स्पाइक मास कहा जाता था। जबकि यहाँ पर कहा गया है कि क्लब मास किसे कहते हैं, तो लाइकोपोडियम को क्लब मास कहा जाता है। लघु नहीं कहेंगे तो लाइकोपोडियम को क्लब मास कहते हैं। तो ये जो आप चित्र देख रहे हैं ये लाइकोपोडियम का चित्र है, लाइकोपोडियम का पौधा है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइकोपोडियम को सामान्यतया कहा जाता है, क्या कहते हैं? तो ऑप्शन होगा बी, क्लब मास कहा जाता है। तो ये जो चित्र आप देख रहे हैं, चाहे आप इसको लाइकोपोडियम कहिए चाहे क्लब मास कहिए, क्योंकि लाइकोपोडियम को ही क्लब मास कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला टेरिडोफाइट्स है, इनमें से ऐसा कौन सा टेरिडोफाइट है जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला एजोला। तो ये जो आप चित्र देख रहे हैं ये एजोला का चित्र है, एजोला का चित्र है। और एजोला एक जलीय फर्न होता है, जलीय फर्न है। इसमें सहजीवी रूप में एनाबीना नामक नील हरित शैवाल पाए जाते हैं। यानी सहजीवी के रूप में कौन पाया जाता है? नील हरित शैवाल। और वो भी कौन से नील हरित शैवाल? एनाबीना। ये शैवाल नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, यानी नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं और सहजीवी संबंध को धान के खेतों में उपयोग किया जाता है, यानी धान के खेतों में नाइट्रोजन को बढ़ाने के लिए इनका उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जलीय टेरिडोफाइट्स है? कौन सा जलीय टेरिडोफाइट्स है? लाइकोपोडियम, एजोला, एक्विसिटम, टेरिस। तो ये क्वेश्चन टीजीटी 2010 में पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन जलीय टेरिडोफाइट्स है, तो इसका आंसर होगा बी, जलीय टेरिडोफाइट्स एजोला होता है। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, ये एजोला है और ये जलीय टेरिडोफाइट्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस पौधे का नाम बताइए जिसके राइजोम में उभयत फ्लोएमी नालरंभ पाया जाता है। यानी राइजोम में उभयत फ्लोएमी नालरंभ पाया जाता है, ऐसे पौधे का नाम बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 1999 में प्रश्न पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, मार्सिलिया। तो ये जो आप चित्र देख रहे हैं ये मार्सिलिया का पौधा है, मार्सिलिया पादप है और मार्सिलिया के राइजोम में उभयत फ्लोएमी नालरंभ पाया जाता है और इसमें जाइलम चारों तरफ से फ्लोएम द्वारा घिरा रहता है। जो जाइलम होता है वो चारों तरफ से फ्लोएम के द्वारा घिरा होता है और पिथ मध्य में पाया जाता है। जो पिथ होता है वो मध्य में या बीच में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्सिलिया के राइजोम की आंतरिक संरचना में संवहन संगठन निम्न प्रकार का होता है। कि, किस प्रकार का होता है? टीजीटी 2002 में पूछा गया था यह प्रश्न कि मार्सिलिया के राइजोम की आंतरिक संरचना में संवहन संगठन किस प्रकार का होता है। आंसर होगा इसमें डी, एम्फीफ्लोइक साइफोनोस्टील, एम्फीफ्लोइक साइफोनोस्टील प्रकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्सिलिया में स्टील होता है, स्टील यानी रंभ होता है। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, एम्फीफ्लोइक साइफोनोस्टील प्रकार का रंभ पाया जाता है या स्टील पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक पौधे में दो प्रकार के बीजाणु पाए जाते हैं तब उस अवस्था को कहते हैं, यानी ऐसा पौधा जिसमें दो प्रकार के बीजाणु पाए जाते हैं तो उस अवस्था को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा ए, विषम बीजाणुकता कहा जाता है, विषम बीजाणुकता। ये क्वेश्चन टीजीटी 2009 में पूछा गया था। बताते चलें कि जब एक पौधे में दो भिन्न प्रकार के बीजाणु बनते हैं तब इस अवस्था को विषम बीजाणुकता या कह लीजिए कि हेट्रोस्पोरी कहा जाता है, हेट्रोस्पोरी। और ऐसे पौधों को विषम बीजाणु कहा जाता है, हेट्रोस्पोरस पौधे कहा जाता है। और विषम बीजाणुकता से बीजयुक्त प्रकृति का विकास आरंभ होता है। तो कुल मिलाकर के जब एक पौधे में दो भिन्न प्रकार के अलग प्रकार के बीजाणु बनते हैं उसी अवस्था को विषम बीजाणुकता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिनेला के प्रकंद की आकार की प्रकृति है।
सिलेजिनेला के प्रकंद की आकारिकी प्रकृति क्या है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, जड़ जैसी, तना जैसी, जड़ व तने दोनों जैसी, मूलाभास जैसी। तो इसका आंसर होगा सी, जड़ एवं तने जैसी, यानी दोनों जैसी होती है, जड़ जैसी भी और तने जैसी भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलेजिनेला में पाई जाती है, क्या पाई जाती है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग जल्दी से सोचिए कि सिलेजिनेला में क्या पाई जाती है। आंसर होगा पहला, बड़ी एवं छोटी पत्तियां चक्राकार या स्पाइरली क्रम में व्यवस्थित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल विहीन फर्न कौन है? मूल विहीन फर्न टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, साल्विनिया मूल विहीन फर्न है। साल्विनिया एक मूल विहीन यानी रूटलेस फर्न है, इसमें वास्तविक मूल नहीं पाए जाते हैं, रूट्स नहीं पाए जाते हैं। इसमें फॉलियर मूल पत्ती की निचली सतह से निकलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेरिस के सोराई होते हैं। टेरिस के सोराई क्या होते हैं? टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, विच्छिन्न एवं कृमिरूप, विच्छिन्न एवं कृमिरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेरिडोफाइट्स में पादप शरीर की उत्पत्ति के विषय में टीलोमवाद प्रस्तावित किया गया था। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, जिमरमैन द्वारा, यानी जिमरमैन के द्वारा ये दिया गया था। तो टेरिडोफाइट्स में पादप शरीर की उत्पत्ति के विषय में टीलोमवाद किसने दिया? जिमरमैन ने दिया था। और उन्होंने कहा कि सभी संवाहनीय पौधों का विकास या उत्पत्ति एक साधारण द्विशाखित टेरिडोफाइट जैसे राइनिया से हुआ है। राइनिया या सिलोफाइट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्सिलिया में रेफी पाया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2009 में पूछा गया था कि मार्सिलिया में रेफी पाया जाता है किसमें? ऑप्शन होगा इसमें बी, बीजाणु फलिका में रेफी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें बीजाणुधानियां एवं गुरु बीजाणुधानियां सोराई के अंदर पाई जाती हैं? यानी कहा गया है कि लघु बीजाणुधानियां और गुरु बीजाणुधानियां सोराई के अंदर पाई जाती हैं किसमें? ये टीजीटी 1999 में प्रश्न पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, स्पोरोकार्प में। स्पोरोकार्प जलीय फर्नों में पाया जाता है, जो जल में पाए जाने वाले फर्न होते हैं उसमें पाया जाता है। और इसमें लघु बीजाणुधानियां और गुरु बीजाणुधानियां सोराई के अंदर पाई जाती हैं। बीजाणुधानियों का समूह क्या कहलाता है? सोरस कहलाता है। बीजाणुधानियों के समूह को सोरस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है।